हेलो फ्रेंज मैं सिखा आपका यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ आज हम बनाएंगे लौकी का हलुआ सबसे पहले हम रौकी को छीन लेंगे और इसके उपर नीचे हिस्से को काट कर धो लेंगे अब लौकी को ग्रेट करेंगे देखिए लौकी ग्रेट हो चुकी है अब ग्रेस ओन करेंगे अब इसमें दो बड़ा चमस गी डालेंगे लौकी को इसमें डाल देंगे इसे थोड़ा चला लेंगे अब इसमें एक कप दूद डालेंगे अब इसे मेडियम गैस पर उबलने देंगे हलवे में अच्छा रंग लाने के लिए इसमें चुटकी और खाने वाला हरा रंग डालेंगे इसमें चासा हरा रंग आजाएगा इसमें चासा हरा रंगे उबलने के बाद इसमें एक तिहाई कप चीनी एक चौताई चमच इलाइचे पाउड़ा डालेंगे चीनी पिगल चुकी है अब इसमें एक तिहाई कप खोवा जिसे हम हांसे मसल कर डालेंगे अब इसमें कटे होए काजु और कटे होए बादाम डालेंगे इसको हम इतम गाड़ा नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा होने के वाद अपने आप गाड़ा हो जाएगा अब इसमें बन कर देंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे यह ठंडा हो चुका है इसे सर्विंग वाउल में निकाल लेंगे अब कटे हुए काजू और बादाम से गाड़निस कर लेंगे अब इस लौकी का हलुआ बंगा तयार है इस हलुए को ब्रत में भी खाया जाएगा सकता है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें